So what's up guys, welcome back to the channel. आज हम लोग पढ़ेंगे पॉलिनोमियल। मतलब आज हम लोगों का ये जो वीडियो है ये इंट्रोडक्शन वीडियो है पॉलिनोमियल पर। तो इसको हम लोग समझते हैं पॉलिनोमियल क्या है। देखो इसको नाम को ही समझोगे तो इसके बारे में आधी चीज तुम समझ जाओगे। पॉली मतलब क्या होता है, नोमियल मतलब क्या होता है, ये समझते हैं हम लोग सबसे पहले। देखो यहाँ पर लिखा है पॉलिनोमियल, ये दो वर्ड को मिला के हमारा बनता है पॉलिनोमियल। क्लियर है। पॉली मतलब क्या होता है, पॉली पॉली मतलब होता है मैनी। क्या होता है, मैनी। ओके, तो यहां पर बचा क्या हमारे पास, ये बचा नोमियल। अब नोमियल मतलब क्या होता है, नोमियल मतलब होता है हमारे पास टर्म्स। तो हमारे पास क्या हो गए, टर्म्स हो गए। क्लियर हो गए। तो इसका मतलब हो रहा है कि बहुत सारे हमारे टर्म्स, उनको हम लोग बोलेंगे पॉलिनोमियल। अब बात आती है ये टर्म्स क्या होते हैं, इसको हम लोग समझते हैं। ठीक है, तो देखो टर्म्स हमारे क्या होते हैं, ये दो चीज से मिलकर बने होते हैं। दो चीज से मतलब क्या होता है, दो चीज क्या है, देखो एक तो होता है हमारा कोफिशिएंट, दूसरा होता है वेरिएबल। क्या होता है, एक कोफिशिएंट और वेरिएबल जब हमारे मिल जाते हैं तब बन जाता है हमारा टर्म्स। देखो यहां पर हम लिखते हैं कोफिशिएंट, कोफिशिएंट और ये है हमारा वेरिएबल। क्लियर है। अब देखो कोफिशिएंट क्या होता है और वेरिएबल क्या होता है, इसको हम लोग समझ लेते हैं। देखो हम लोग बात करेंगे कोफिशिएंट क्या होता है और वेरिएबल क्या होता है। कोफिशिएंट, कोफिशिएंट का मतलब ये होता है कि वो चीज जो कभी चेंज ना हो सके। जैसे हमारा नंबर, नंबर की अगर बात करें हम लोग वन, तो वन हमेशा वन रहेगा, कभी ये फाइव या टू या थ्री कभी नहीं बन पाएगा, और इस वन को हमेशा वन ही बोलेंगे। ठीक है, तो ये क्या हो गया हमारा कोफिशिएंट हो गया। अगर हम लोग बात करें टू, तो टू हमारा क्या हो गया, कोफिशिएंट हो गया। थ्री की बात करें तो थ्री, थ्री बी, फोर बी, ये सारे हमारे नंबर, ये सारे क्या होते हैं, ये सभी होते हैं कोफिशिएंट। क्या होते हैं हमारे पास, कोफिशिएंट। जैसे कि हमने यहाँ पर नंबर ले लिया फोर, तो ये क्या हो गया हमारा कोफिशिएंट हो गया। अब बात करते हैं वेरिएबल की। वेरिएबल मतलब क्या, वेरिएबल मतलब ये होता है कि वो चीज जो हमारी चेंज हो जाए, बदल दी जा सके। जैसे कि हम लोग कैसे, हमने यहाँ पर एक एग्जांपल ले लिया जैसे x, ठीक है, तो ये x है, हम लोग मान लेते हैं x, और इस x की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, वन भी हो सकती है, टेन भी हो सकती है, नाइन भी हो सकती है, माइनस वन भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। तो मतलब ये है कि वेरिएबल मतलब क्या होता है, वेरिएबल मतलब वो चीज जो कभी भी कहीं भी बदला जा सके, वो होता है हमारा वेरिएबल। कोफिशिएंट वो होता है जो कभी भी बदला ना जा सके, जैसे कि हमारे नंबर। इतनी बात क्लियर है। अब यहाँ पर कोफिशिएंट में वन भी आ सकता है, फोर भी आएगा, टेन भी आएगा, कुछ भी आएगा, कोई भी नंबर आएगा। और वेरिएबल में हमारा y भी आएगा, a भी आ सकता है, b भी आ सकता है, पूरे अल्फाबेट आ सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या हो गया, जब इन दोनों को हमने मिला दिया, ठीक है, जब बन गए हमारा फोर एक्स, तो फोर एक्स को हमने बोल दिया कि ये हमारा एक टर्म है। ठीक है, क्या है, एक टर्म है हमारा।
क्लियर हो गया? तो समझ में आ गया टर्म्स क्या होता है, पॉलिनोमियल क्या है। तो अब बात करते हैं आगे इसके और टाइप्स होते हैं। जैसे कि अगर हमारे पास क्या है, हमारे पास कोई भी एक सिंगल टर्म है उसको क्या बोलेंगे। अगर हमारे पास एक टर्म से ज़्यादा है तो उसको क्या बोलेंगे, अगर दो से ज़्यादा है उसको क्या बोलेंगे, तीन से ज़्यादा है उसको क्या बोलेंगे, उसमें हम लोग समझते हैं। तो मान लेते हैं कि हमारे पास अभी एक टर्म है, जैसे कि हमने यहाँ पे लिख दिया टू एक्स, तो टू एक्स लिखा, उसको हम लोग बोलेंगे मोनोमियल। क्या बोलेंगे? मोनोमियल। मो मतलब होता है एक, नोमियल मतलब हो गया हमारे पास टर्म, है ना, जो अभी बताया टर्म, तो ये हो गया हमारा मोनोमियल। इतनी बात क्लियर हो गई। अब बात करते हैं बायनोमियल। बाय मतलब होता है दो और नोमियल मतलब क्या हो गया टर्म्स, मतलब दो टर्म होने चाहिए। तो एक हमने लिख दिया यहाँ पर टू एक्स और यहाँ पर हमने लिख दिया यहाँ पर प्लस थ्री एक्स, तो ये हमारा क्या हो गया, एक पूरा टर्म हो गया। सॉरी, यहाँ पर हो गया हमारे दो टर्म, एक ये हो गया और एक ये हो गया, दो टर्म हो गया। अब बात करते हैं अगर हमारे पास यहाँ ऐसे लिखा होता टू एक्स माइनस यहाँ लिखा होता थ्री एक्स, तो क्या ये टर्म होता? हाँ बिल्कुल होता। देखो प्लस और माइनस ये हमेशा बताते हैं कि ये अलग अलग टर्म है। अगर हमने यहाँ पर लिख दिया होता टू एक्स और यहाँ पर डिवाइड में लिख दिया होता हमने, डिवाइड यहाँ पर है, यहाँ पर लिख दिया हमने थ्री एक्स, तो ये क्या है, दो है कि या एक है, ये हमें बताओ। ये हमारा एक सिंगल टर्म है, ठीक है, ये हमारा मोनोमियल है। हमेशा ये बात याद रखना, माइनस और प्लस ही बताएगा कि इसमें एक टर्म है या दो टर्म है। जैसे कि यहाँ पर बीच में माइनस प्लस लग गया है तो इसका मतलब हो रहा है कि ये एक पूरा टर्म है, एक ये पूरा टर्म है, मिलके हो गए दो टर्म। जैसे यहाँ पर माइनस बीच में लग गया है तो एक ये टर्म हो गया हमारा, एक ये टर्म हो गया, तो ये बन गया हमारे दो टर्म। और जैसे कि यहाँ पर बीच में डिवाइड आ गया, ठीक है, तो ये हमारा पूरा गिना जाएगा एक टर्म में। या फिर हम लोग यहाँ पर बोल दे टू एक्स इंटू हम लोग लिख दे थ्री एक्स, तो ये भी हमारा क्या है, एक पूरा टर्म है। इतनी बात क्लियर है। सिर्फ प्लस और माइनस हमारे अलग अलग टर्म को रिप्रेजेंट करेंगे, समझ गए। अब बात करते हैं ट्राइनोमियल। ट्राई मतलब यहाँ पर आ रही है बात कि यहाँ पर तीन हमारे पास क्या है, मोनोमियल है, नोमियल है, तीन टर्म है। सिंपल सी बात कहे तो यहाँ पर हमारे पास तीन टर्म है, तो यहाँ पर आ गया हमारे पास तीन टर्म। जैसे कि हमने लिख दिया टू एक्स, यहाँ पर हमने लिख दिया, यहाँ पर जैसे कुछ भी लिख सकते हैं, यहाँ लिख दिया हमने फोर एक्स और यहाँ पर हमने लिख दिया यहाँ पर थ्री, ठीक है, यहाँ पर स्क्वायर कर दिया। क्लियर इतनी बात। जिसमें तीन टर्म होंगे उन्हें ट्राइनोमियल, जिसमें दो टर्म होंगे उन्हें बाइनोमियल बोलेंगे। क्लियर। अब बात आती पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल देखो अभी इसी के बारे में समझ रहे हैं, तो यहाँ पर समझो जब भी मोर देन तीन टर्म, मतलब तीन से ज्यादा टर्म होंगे तो उन्हें हम लोग पॉलिनोमियल बोलेंगे। जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया फाइव एक्स स्क्वायर और यहाँ पर हमने लिख दिया जैसे कि फोर एक्स लिख दिया और यहाँ पर हमने लिख दिया थ्री एक्स और यहाँ पे लिख दिया सिक्स एक्स। तो ये हो गया हमारे पास पॉलिनोमियल। अब बात करेंगे क्या ये हमारा पॉलिनोमियल नहीं है, क्या ये हमारा पॉलिनोमियल नहीं है, क्या ये हमारा पॉलिनोमियल नहीं है, ये चीज़ आप हमें कमेंट करके अब बताओ, ठीक है। अब जो भी इसमें कमेंट करेगा उसका कमेंट हम नेक्स्ट वीडियो में देंगे। और आप एक बात और समझ लो, इस चैनल पे आपको RS Aggarwal और NCERT दोनों के सोल्यूशन मिलेंगे पूरे, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। अब आगे आते हैं, पॉलिनोमियल मतलब समझ गए, मोर देन थ्री टर्म्स, उसको हम लोग बोलेंगे पॉलिनोमियल, जिसमें तीन टर्म होंगे वहां पर बोलेंगे ट्राइनोमियल। अब यहाँ पर कंफ्यूज मत होना कि यहाँ पर थ्री लिखा है मगर इसका वेरिएबल तो कहीं है नहीं। तो देखो अगर कभी भी जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया थ्री, ठीक है, अब यहाँ पर वेरिएबल लिख दिया हमने एक्स और इसकी पावर कर दी हमने जीरो, तो हमेशा याद रखना किसी भी वेरिएबल की अगर पावर जीरो है तो इसका मतलब ये हो रहा है कि वो हमारा वन है। कभी भी वेरिएबल की पावर जीरो होती है तो वो हमेशा वन होता है। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं three into one equals to ये आ जाएगा हमारे पास थ्री, तो वही चीज़ हमने यहाँ पर लिख दी। इतनी बात क्लियर समझ में आ गई, पॉलिनोमियल, ट्राइनोमियल, बाइनोमियल और मोनोमियल क्लियर हो गया। अब बात करते हैं डिग्री। डिग्री के हिसाब से हम लोग अपने पॉलिनोमियल को कैसे पहचानेंगे, ठीक है, अपने टर्म्स को कैसे पहचानेंगे। तो यहाँ पर डिग्री क्या है, डिग्री क्या बताती है, देखो यहाँ पर बात हो रही है highest power of the variable in polynomial. अब यहाँ पर डिग्री का मतलब ये हो रहा है कि अगर हमारे पास सबसे बड़ी पावर, अगर हमारे पास जो हमारा वेरिएबल है, जैसे ये मान लेते हैं ये वेरिएबल है और ये वेरिएबल है, इसमें सब एक जैसे हैं तो इसमें हम लोग तीन कर देते हैं, ठीक है, इसको दो कर दिया और यहाँ पर वन है, यहाँ पर कुछ भी कर देते हैं, ठीक है, इसको हटा ही देते हैं। तो ये अब हमारा हो गया पॉलिनोमियल। कुछ इस तरह से लिखा जाता है, जो हमने पहले लिखा था वो सिर्फ समझाने के लिए था, मगर एक्चुअल में प्रोसेस ये होता है लिखने का, जो सबसे बड़ा हो आगे, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर ऐसे, ठीक है। अब बात हम लोग कर रहे थे डिग्री की, तो डिग्री का मतलब क्या होता है कि जो भी हमारी वेरिएबल के ऊपर पावर होती है उसको हम लोग डिग्री बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर डिग्री हमारी होगी हाईएस्ट पावर, मतलब उसकी हाईएस्ट पावर के हिसाब से उसके अलग-अलग नाम दिए गए हैं, ठीक है। तो देखो अगर हमारे पास कोई भी डिग्री है, जैसे कि हमने लिखा टू एक्स प्लस सिक्स, ये हमारा क्या है, एक पॉलिनोमियल है, ठीक है। अब इसमें हमारे पास कितनी डिग्री है, ठीक है, हाईएस्ट डिग्री कौन सी है, तो यहाँ पर देखो x है और x में पावर कुछ नहीं है तो इसका मतलब वन है। जब भी वन होगी हाईएस्ट पावर, मतलब हाईएस्ट डिग्री वन होगी, तो उसको हम लोग लीनियर बोलेंगे, ठीक है। अब जब भी हमारे पास हाईएस्ट पावर मतलब हाईएस्ट डिग्री या फिर हाईएस्ट पावर हम लोग बोल सकते हैं, अगर हमारी टू होगी, जैसे हमने लिख दिया यहाँ पर फोर एक्स स्क्वायर और यहाँ पर हमने लिख दिया सिक्स एक्स और यहाँ पर हमने लिख दिया फोर, हाईएस्ट पावर इसमें क्या है, टू है। जब भी हाईएस्ट पावर हमारी टू होगी वो होगा हमारा क्वाड्रेटिक, क्लियर है। और जब भी हमारी पावर, देखो यहाँ पर क्यूब है, तो जब भी हमारी पावर थ्री होगी, हाईएस्ट पावर थ्री होगी, जैसे कि हमने यहाँ पर लिख दिया थ्री, यहाँ पर लिख दिया सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस हमने लिख दिया फोर एक्स, ठीक है, और यहाँ पर लिख दिया हमने प्लस टू। ये हमने लिखा। जब भी हमारी हाईएस्ट पावर थ्री होगी, ठीक है, तो ये होगा हमारा क्यूबिक। क्लियर, इतनी बात समझ में आ गई। तो डिग्री के हिसाब से हमें उसके नाम अलग अलग आने चाहिए। तो यहाँ पर जिसकी एक डिग्री होगी, डिग्री मतलब पावर, हाईएस्ट पावर, जिसकी एक होगी वो लीनियर, जिसकी दो होगी क्वाड्रेटिक, जिसकी तीन होगी वो क्यूबिक। बस बस इसमें इतना ही है, बहुत ही छोटा सा, बहुत सिंपल सा है। नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे के हम लोग सोल्यूशन करेंगे। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो कमेंट करके बताना। और आरएस और NCERT के अगर आपको सोल्यूशन चाहिए तो इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि सारे सोल्यूशन आपको इस वीडियो में, मतलब अगली आने वाली वीडियो में ज़रूर मिलेंगे, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट।